Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel. My self Randeep Singh और हम पढ़ने वाले हैं Exercise 8.2 Question number 4। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, थ्योरम पे बेस है, बहुत आसान है, देखना ध्यान से। एबीसीडी एक आपका ट्रेपेजियम है, ओके। तो गिवन कंडीशन से शुरू करिया करो हमेशा। क्या कंडीशन गिवन है आपको? ABCD is a trapezium. अब ट्रेपेजियम की खासियत पता है ना आपको, एक पेयर जो होता है अपोजिट वो क्या होता है, पैरेलल होता है। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पे मुझे साफ दिख रहा है ए बी जो है वो पैरेलल है सी डी के, ये मुझे दिखाई दे रहा है। A B parallel to D C लिखा है इसमें, कोई नहीं। B D is the diagonal, B D एक डायगोनल है and E is the mid point, E एक मिड पॉइंट है ए डी का, ये भी इसने दिया है। क्या दिया है इसने? E D equals to A E. इसका रीजन क्या है? E is mid point of A D. ऐसे क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। इसके पीछे क्या रीजन है? इसके पीछे ये रीजन है कि इस टाइप के क्वेश्चंस के अंदर क्या है, डायरेक्टली थ्योरम अप्लाई होती है, ठीक है। ये गिवन कंडीशन है। एक लाइन ड्रॉ करा है अपने through E parallel to A B intersecting B at F, B C at F. अच्छा ये भी दे रहा है आपको कि ई एफ जो है पैरेलल है ए बी के, ये भी दे रहा है आपको। क्या कह रहा हूं मैं? A line drawn through E parallel to A B, एक लाइन ड्रॉ करी अपने यहां से और वो ए बी के पैरेलल है जो कि इंटरसेक्ट करती है बी सी को, किस पर? एफ पर। अब निकालना क्या है, शो करना है एफ जो है मिड पॉइंट है बीसी का। मिड पॉइंट का मतलब ये साइड इसके साइड बराबर आना चाहिए, ये आपको निकालना है। समझ में आ रहा है? पहले डायग्राम में जो भी क्वेश्चन दे रखा है उसको इलेबरेट किया करो, पूरा खोला करो, समझा करो क्या गिवन है और क्या चीज निकालनी है, तब आप उसका कंक्लूजन कर सकते हो प्रूफ में कैसे निकलना है। तो टू प्रूफ क्या करना है आपको, टू प्रूफ करना है आपको F C equals to F B. In short F is the mid point of BC, ये निकालना है आपको। शुरू करें प्रूफ। बिल्कुल सर, सबसे पहले ले लेते हैं ट्रायंगल एडीबी। क्या लिया? अब ध्यान देंगे आप लोग, अगर एडीबी ट्रायंगल के अंदर ई एक मिड पॉइंट है एक लाइन का, ठीक है sir, E is the mid point of AD, जिससे कि एई या फिर आप लिख सकते हो ED equals to AE हो रहा है, और इसको मैं नाम दे देता हूं ओ। ईओ जो है वो पैरेलल हो गया एबी के। क्यों हो गया भाई? ईएफ भी तो पैरेलल है तो ईओ इसी का तो पार्ट है। हाँ sir, EO is the part of line EF। जब ई एफ पैरेलल है तो ये भी पैरेलल होगा, ठीक है सर। और आपको यहाँ पर ई एफ जो है पैरेलल ए बी गिवन थी कंडीशन, ठीक है सर। और मैंने एक थ्योरम पढ़ाई थी आपको, क्या थ्योरम पढ़ाई थी? अगर एक लाइन जो कि पास कर रही है एक मिड पॉइंट से एक लाइन के और पैरेलल है एक थर्ड साइड के, तो वो जो जिस लाइन को कट करेगी वो भी इक्वली पार्ट में बढ़ जाएगी। ये होता है आपका थ्योरम, कौन सा? 8.9 थ्योरम, यही है 8.9 थ्योरम। अब क्या कह सकता हूं मैं, तो DO equals to OB हो गया आपका, यानी कि O is also mid point of BD। Reason क्या है इसका? थ्योरम 8.9। ये लो, ये आपने कर लिया। अब आगे बढ़ूंगा मैं, ध्यान देना आप इस क्वेश्चन पे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक मिनट, ये मिड पॉइंट अभी अभी निकाला आपने, ठीक है। अब आप देखो, अब मैं ले रहा हूं इन ट्राइंगल BCD, कौन सा? BCD, इस ट्राइंगल में भाई अभी भी बोला मैंने, क्या बोला था कि भाई अगर EF पैरेलल है AB के और आपके पास AB पैरेलल है CD के, तो EF और CD पैरेलल हुए नहीं हुए आपस में? हाँ सर हुए। EF जो है, अरे यार, EF जो है वो पैरेलल हुआ ना CD से, EF जो है पैरेलल हुआ CD से। हाँ, अब मैं CF अगर EF इसका पार्ट है तो मैं कह सकता हूं OF भी पैरेलल हो जाएगा CD से। क्यों? क्योंकि OF is part of line EF। Clear हो गया यहां तक? यहां तक आ गया सर। अब अगर OF लाइन इसके पैरेलल दे रखी है और इधर देखो OD इक्वल्स टू OB है, OD इक्वल्स टू OB, अभी आपने प्रूफ किया ना ये OD या DO इक्वल्स टू OB एक ही बात है, इसको DO लिख लो ना, DO इक्वल्स टू OB, ये आपने अभी अभी प्रूव्ड अबव पहले प्रूफ कर लिया है आपने इसको। इस ट्राइंगल के अंदर अगर ये लाइन इसके पैरेलल है और ये वाला साइड इस साइड को कट कर रहा है, नहीं बाइसेक्ट कर रहा है इक्वल पार्ट में, तो ये लाइन इस लाइन को भी बाइसेक्ट करेगी इक्वली। समझ में आया? तो मैं यहां से कह सकता हूं, आ, क्या कह सकता हूं मैं यहां से, प्रूफ में लिखा था F C equals to F B, F C equals to F B होगा, यानी कि F is the mid point of B C. और इसका कारण क्या है? थ्योरम 8.9 कहती है आपको अगर एक लाइन जो है पैरेलल कर रही है अपने नीचे वाली साइड के लिए और एक मिड पॉइंट को कट करती हुई जा रही है, तो वो अनदर लाइन जो इसको बाइसेक्ट करेगी वो भी मिड पॉइंट पर ही बाइसेक्ट करेगी। बाइसेक्ट मतलब मिड पॉइंट ही हो गया इन शॉर्ट। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। तो ये हो गया आपका हैंस।
प्रूफ। अब देखो कितना आसान है, है इजी, कुछ भी नहीं किया अपन ने, सिंपली जो है थ्योरम लगाई और निकाला। इसमें तो कुछ मतलब देखने वाली चीज भी नहीं है, बस आपको थ्योरम आना चाहिए। इसलिए मैं कहता हूँ थ्योरम्स का हमेशा जो, अ, प्रूफ है उसे अच्छे से देखना चाहिए और समझना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। क्लियर हुआ? चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।